Hello divine family, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग होने वाली है, इस रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके पर्सन के लेट नाइट डीप फीलिंग्स क्या है, ठीक है। लेट नाइट ये पर्सन आपके बारे में क्या सोच विचार करते हैं, क्या सोचते हैं ये पर्सन, हम देखने वाले हैं। जल्दी से ध्यान कीजिए, अपने पार्टनर का नाम मनी मन दोहरा सकते हैं आप, ठीक है। हम देखेंगे यहाँ पे जिस भी व्यक्ति के बारे में आप सोच रहे हैं उस पर्सन की फीलिंग्स क्या है, ये पर्सन आपको लेकर के क्या सोच विचार कर रहे हैं, ठीक है। ओके सो चलिए अब हम देख लेते हैं। नाम लीजिए अपने पार्टनर का, मनी मन उनको याद कीजिए। ओके सो चलिए देखते हैं। यूनिवर्स मुझे बताएं कि मेरे व्यूवर्स जिस पर्सन का ध्यान कर रहे हैं उस व्यक्ति की आज रात की फीलिंग्स क्या है, ये व्यक्ति क्या सोच रहे हैं, उनके मन में क्या चल रहा है। ओके, कप्स की एनर्जी है, किंग ऑफ कप्स से यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स है। Okay so Cancer, Scorpio, Pisces हो सकती है इनकी राशि। स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक राशि, मीन यानी कि पाइसेस राशि दिख रही है यहाँ पे। इस व्यक्ति के मन में इमोशंस बहुत ज्यादा है, ठीक है। आपको लेकर के व्यक्ति दिन रात आपको याद करते हैं और कहीं ना कहीं इमोशंस आपके लिए बहुत ज्यादा फील करते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे एक किंग है यानी कि एक राजा है, राइट, जो कि बहुत ज्यादा इमोशंस फील करते हुए, प्यार को फील करते हुए, ठीक है। बट इसकी कदम जो है यानी कि इसकी जो स्टेप है, ओके, जो ये कदम बढ़ाना चाहता है आपकी तरफ, ओके, ये बढ़ा नहीं पा रहा। इसको ऐसा लग रहा है कि इसके पीछे बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये एक राजा है, इसको सारी चीजें करनी है, यानी कि इसको घर भी संभालना है, इसको सब तरफ देखना है, प्रजा संभालनी है, ठीक है, खुद के लाइफ को भी देखना है, फैमिली को देखना है। तो कहीं ना कहीं इसके लाइफ में बहुत सारी मजबूरी है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, जिसकी वजह से भी ये चाहते हुए भी आपको ये अप्रोच नहीं कर पा रहे, ठीक है। कहीं ना कहीं ये बहुत ही ज्यादा उतावले हो रहे हैं, बावले हो रहे हैं आपको अप्रोच करने के लिए, आपसे बात करने के लिए। ऐसा लग रहा है इस व्यक्ति के लाइफ में आपके होने से सेलिब्रेशन होता है, आपके होने से इनके लाइफ में खुशियां होती है। ये पर्सन बहुत ज्यादा इंजॉय करते हैं आपके साथ, ठीक है, बहुत ज्यादा लव फील करते हैं आपके लिए। बट ऐसा लग रहा है जब से आप इनके लाइफ से गए हो या इनसे डिस्कनेक्ट हुए हो, ठीक है, बहुत ही कम चांसेस दिख रहे हैं कि आप इनसे कनेक्ट हो। यदि कनेक्ट हो तो भी प्रॉपर तरीके से बातचीत यहाँ पे मुझे नहीं दिख रही है, आप दोनों के बीच में बातचीत जो है वो नहीं हो रही है, ठीक है। क्लियरली यहाँ पे नजर आ रहा है ये पर्सन जो है काफी ज्यादा खुद को मजबूर समझ रहे हैं, ठीक है। इनको ऐसा लग रहा है कि भाई मैं तो कुछ नहीं कर सकता, ओके, मे, मेरे मेरे हक में या मेरे हित में कोई ऐसी चीज नहीं है जो मैं इस पर्सन के लिए कर लूं, बिकॉज यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। जि, जितने भी कार्ड्स आ रहे हैं उन सब में कहीं ना कहीं मजबूरी और एक बंधन आपको नजर आ रहा होगा, राइट। ये पर्सन कहीं ना कहीं डेफिनेटली बहुत ज्यादा मजबूरी में, बंधन में खुद को फंसा हुआ सा महसूस कर रहे हैं, ठीक है। ये उन सारी चीजों से उभरना चाहते हैं, निकलना चाहते हैं और कहीं ना कहीं ये पर्सन आपको अप्रोच भी करना चाहते हैं। दी मैजिशियन की एनर्जी है। इस पर्सन की लाइफ में, यानी कि ये चीजों को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। इनके हाथ में कुछ नहीं है, इनको ऐसा लग रहा है कि मेरे हाथ में कुछ नहीं है, मेरे हाथ पूरी तरीके से बंधी हुई है, यदि मेरे लाइफ में कुछ हो सकता है, कुछ एक्सपेक्टेड है, सो डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। कहीं ना कहीं चीजों को ये मैनिफेस्ट करते हुए काफी पॉजिटिव होते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है आपके पार्टनर काफी ज्यादा पॉजिटिव हो गए हैं इन दिनों, ठीक है। इनका दिल जब से टूटा है, इनको ऐसा लग रहा है इनकी हार्ट ब्रेक हुई है विथ थ्री ऑफ सोर्ड्स, यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स। कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन या किसी तीसरे पर्सन की इन्वॉल्वमेंट हो सकती है जिसके वजह से भी ये पर्सन काफी ज्यादा परेशान है, ठीक है। किसी व्यक्ति के इन्वॉल्वमेंट की वजह से भी आप दोनों के जीवन में जो है चीजें सही नहीं चली, यानी कि दी टावर की एनर्जी आई है। आप देखो कि दी टावर का कार्ड ये क्लियरली रिप्रेजेंट कर रहा है कि आप दोनों के लाइफ में कहीं ना कहीं चीजें जो है बहुत बुरी तरीके से टूटी है और ये बात ये जानते हैं और ये बंधन भी महसूस करते हैं, बंधा हुआ सा फील भी करते हैं, स्टक बहुत ज्यादा है, जिसकी वजह से ये सोच रहे हैं कि चलो ठीक है, मैं नहीं जा सकता या नहीं जा सकती तो क्या हुआ, बट मैं सामने वाले को अट्रैक्ट तो कर सकता हूँ। अब आपके पार्टनर के मन में एक ख्याल आ रहा है कि मैं सामने वाले को मैनिफेस्ट कर लूँ अपने लाइफ में, ताकि मुझे खुद से होकर के इस पर्सन के लाइफ में जाना ना पड़े, राइट। ये पर्सन आपके पास आने से कहीं ना कहीं भागते हुए नजर आ रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि मैं इसे मैनिफेस्ट कर लेता हूँ, क्या पता ये खुद ही आ जाए, बिकॉज इनके लाइफ में तो लोगों के बंधन, बातें और उनके कहीं ना कहीं ताने हैं, ठीक है। ऐसा लग रहा है इस पर्सन को बहुत ज्यादा टोन दिया जाता है, यदि ये कोई काम कर लेते हैं खुद के मन से, खुद की मर्जी से, तो इनको बहुत ज्यादा सुनाया जाता है, ठीक है। ये बिल्कुल भी नहीं रह पाते। इनको ऐसा लगता है कि भाई चीजें जो हैं इनके कंट्रोल में कभी आती क्यों नहीं है, राइट। चीजें जो हैं इनके लिए अच्छी क्यों नहीं होती, बिकॉज इनको बहुत सारा लव चाहिए, बहुत सारी केयर चाहिए, बहुत सारी रिस्पेक्ट चाहिए आपसे, ठीक है। बट ये चीजें इनको मिल नहीं रही है। इनको अपने love life में, यानी कि ये ऑलरेडी भी मैरिड है ना, या इनके लाइफ में कोई है, उसके बाद भी इनको चीजें हासिल नहीं हो रही है, ठीक है। इनको प्राप्त नहीं हो पा रही है। जो लव, जो अट्रैक्शन, जो फीलिंग्स ये आपसे फील करते थे ना, वो किसी और के लव में नहीं है, ठीक है, बहुत डिफरेंट है। दी हाई प्रीस्टेस की एनर्जी ये क्लियरली बता रही है कि ये पर्सन जो है चुपचाप कहीं ना कहीं बस आपको देख रहे हैं, ठीक है, आपको लाइक दूर से ऑब्जर्व करते हुए नजर आ रहे हैं, आपको कहीं ना कहीं दूर से अप्रिशिएट करते हुए, दूर से देखते हुए नजर आ रहे हैं, बट कहीं ना कहीं सामने से इनका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। सामने से लाइक ये बहुत खड़ूस दिखेंगे आपको, सामने से बहुत ज्यादा ये आपको ईगोइस्टिक दिखेंगे, बट इस व्यक्ति के मन में क्लियरली ये नजर आ रहा है कि अब ये आपके साथ विक्ट्री करना चाहते हैं, ठीक है, अब ये आपके साथ लव रिलेशनशिप में इन्वॉल्वमेंट चाहते हैं। ऐसा लग रहा है पास्ट में ये सारी चीजें इनके लिए पॉसिबल नहीं थी, इनका ऐसा लग रहा था कि मैं कुछ ऐसा नहीं कर सकता है, नहीं कर सकती, ठीक है। और अब भी इनके मन में ऐसा लग रहा है कि मैं खुद से कैसे जाऊं, हालांकि इस पर्सन के साथ मुझे विक्ट्री चाहिए, मुझे लव चाहिए, एक सीक्रेट लव ये आपके साथ रखना चाहते हैं, ठीक है, जिसमें ये खुद विनर है।
जिसमें ये खुद विन करना चाहते हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि बस आप रेडी हो जाए इनके साथ किसी भी तरीके का कोई सीक्रेट रिलेशनशिप रहने के लिए। यदि अभी तक से आपके पार्टनर ने ये बातें आपसे नहीं कही है, सो डेफिनेटली आने वाले टाइम में चाहे लड़का है या लड़की है, आपसे कोई सीक्रेट रिलेशनशिप के बारे में जरूर कहेंगे जिसमें सिर्फ और सिर्फ आप और ये हैं। दुनियादारी की इन्वॉल्वमेंट इनको नहीं चाहिए, बिकॉज जब जब इनके लाइफ में लोग इन्वॉल्व हुए हैं ना, तब तक चीजें खराब हुई है, ठीक है। और इस वक्त आपके पार्टनर का ध्यान जो है पूरी तरीके से काम पे है, ठीक है, इनका ध्यान कहीं ना कहीं काम पे है, बट साथ ही साथ आपके लिए अट्रैक्शन, लव जो है ये नाइट के टाइम पे बहुत ज्यादा फील करते हैं। ऐसा लग रहा है आप दोनों में कहीं ना कहीं इंटीमेसी मिसिंग है, यानी कि आप यदि इनसे दूर हो सो डेफिनेटली ये पर्सन आपके लिए क्रेव करते हुए, ठीक है, आपके लिए इंटीमेसी को फील करते हुए, आपके लिए लॉट्स ऑफ चीजें करते हुए नजर आ रहा है। ऐसा लग रहा है ये पर्सन आपके साथ अगेन, यदि आप दोनों में कोई फिजिकल रिलेशनशिप नहीं रहा है सो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपके साथ अगेन इन्वॉल्वमेंट चाहते हैं। बहुत लोगों के लिए चांसेस हैं कि ये पर्सन आपको दूर से देख करके आहें भर रहे हैं, ठीक है, और उनको ऐसा लग रहा है कि बहुत गलत समय पे इन्होंने बहुत सारी गलत बातें या गलत डिसीजन ले ली है, ठीक है, जिससे कि ये निकल नहीं पा रहे। इनको ऐसा लग रहा है काश उस वक्त मैंने ये डिसीजन ना लिया होता तो आज आप इनके पास होते। और बहुत लोगों के लिए ये पॉसिबिलिटीज यहाँ पे नजर आ रही है, सबके लिए नहीं कहूंगी, ठीक है, एक मिनट रुक जाइए, मुझे क्लेरिफाई करने दे। यस, बहुत लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज है कि इस पर्सन ने डेफिनेटली आपसे सिर्फ और सिर्फ फिजिकल रिलेशन तक ही अपना रिश्ता रखा है, ठीक है, यानी कि जब तक से आप फिजिकल नहीं हुए थे, जब तक से आप इनके साथ रिलेशनशिप में इन्वॉल्वमेंट नहीं था आपका या इन्वॉल्व नहीं हुए थे, तब तक से इस पर्सन ने आपको अप्रोच करा, आपसे लल्लू पचू करा, ठीक है, आपके आसपास मंडराते रहे, जैसे कि जैसे भंवरे मंडराते हैं ना फूल के आसपास, वैसे ही आपके पास मंडराते रहे, ठीक है। और जैसे इनका काम हुआ कहीं ना कहीं आपके लाइफ से निकल गए। करीबन करीबन वन से टू वीक्स का टाइम इनको लगा होगा आपके लाइफ से निकलने में या आपके साथ चीजों को खराब करने में इनको ज्यादा समय नहीं लगा है, ठीक है। हालांकि आपके साथ जुड़ने में या आपके साथ रिलेशनशिप को बनाने में इनको काफी समय लग गया होगा, ठीक है, बट आपके साथ डिस्कनेक्ट होने में इनको ज्यादा समय नहीं लगा। हफ्ते दो हफ्ते का आर्गुमेंट आप दोनों में चला होगा, रहा होगा, ठीक है, डिस्कशंस रही होंगी, एक दूसरे से अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं बैठ रही होगी, उसके बाद कहीं ना कहीं सडन सडन ये टर्न ऑन हो गए, ठीक है, चले गए आपके लाइफ से, निकल गए ये व्यक्ति। Uh, मुझे और सारी राशियां पिक हो रही है, मैं आपको बताती हूँ, ठीक है। यहाँ पे नाइन ऑफ पेंटिकल्स है, सो इनकी राशि हो सकती है जेमिनी, जेमिनी यानी कि मिथुन राशि, सजिटेरियस है यहाँ पे, सजिटेरियस यानी कि धनु राशि, एक्वेरियस कुंभ राशि, कैप्रिकॉर्न मकर राशि है, वर्गो कन्या राशि, एरीज मेष राशि। ओके, ये सारी राशियां यहाँ पे। इस व्यक्ति के लाइफ में डेफिनेटली पैसों के रिलेटेड कोई दिक्कत है या इनके लाइफ में इनको बहुत सारा पैसा चाहिए था, ठीक है, बट प्यार और अट्रैक्शन में फंसने के बाद, यानी कि प्यार और अट्रैक्शन जो है वो सिर्फ और सिर्फ आपसे हो गया, ठीक है, और इन्होंने ये सोचा कि चलो ठीक है आपसे प्यार वाला रिश्ता रख लेते हैं, ठीक है, और जो पैसे हैं कहीं ना कहीं इनकी फैमिली में थी या ये कहीं और इंगेज थे, वहां से इनको ज्यादा फायदा हो रहा था, ठीक है, ये वहां चले गए, या कुछ तो ऐसी डिफिकल्टीज आप दोनों में आई है जिसके वजह से ये व्यक्ति जो है कहीं ना कहीं अपने आप में ही सीमित रह गए, ठीक है, अपने आप में ही कहीं ना कहीं ज्यादा बोल नहीं पाए ये पर्सन। बट यस, ये प्यार आपसे आज भी उतना ही करते हैं, ठीक है। ये आज तक आपसे मूव ऑन नहीं हो पाए। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि व्यक्ति मुझसे मूव ऑन हो गया है या हो गई है, से व्यक्ति अभी तक मूव ऑन नहीं हुए हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं आपका इंतजार करते हुए, आपसे प्यार करते हुए, आपको अप्रिशिएट करते हुए नजर आ रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है विद टू ऑफ कप्स कि ये आपके सोलमेट है, ठीक है। ये आपके पार्टनर को रियलाइज हो रहा है कि ये आपके सोलमेट है, बिकॉज इनको ऐसा फील हो रहा है कि मैं इस पर्सन का सोलमेट हूँ, ठीक है। बट इस रिलेशनशिप में किसी तरीके का कोई वर्कआउट, किस तरीके का कोई वर्क नहीं दिख रहा। ऐसा नहीं दिख रहा कि ये पर्सन इस रिलेशनशिप को बचाने में, इस रिश्ते को बचाने में किसी तरीके का कोई एफर्ट डाल रहे हैं, ठीक है। अपने तरफ से कोई इनिशिएटिव है इनके लाइफ में, ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो है सिर्फ और सिर्फ आपसे लेने की उम्मीद ज्यादा करते हैं, ठीक है। हर बार रिलेशनशिप में इनका इन्वॉल्वमेंट रहता है, तो सिर्फ और सिर्फ ये सोचकर कि आप इस रिलेशनशिप में वर्क करोगे, आप इस रिलेशनशिप को चलाओगे, इस रिश्ते में ज्यादा प्यार आप दोगे, ठीक है। हमेशा आपसे ही एक्सपेक्टेशंस इनकी रही है और ये एक्सपेक्टेशंस कहीं ना कहीं डे बाय डे इनके मन में ये इच्छा बढ़ती जा रही है, ठीक है। डे बाय डे कहीं ना कहीं ये आपके बारे में सोच विचार कर रहे हैं और आपके पार्टनर ने आपका हाथ अभी तक छोड़ा नहीं है। ऐसा नहीं लग रहा कि इस पर्सन ने आपको डिस्कनेक्ट कर दिया है, ऐसा लग रहा है इस पर्सन ने अभी भी आपको पकड़ा हुआ है, ठीक है। आप भी आपसे वही लव, वही प्यार, वही अट्रैक्शन ये आपसे फील करते चाहते हैं कि आप भी इनके प्रति लव फील करो, ठीक है। यहाँ पे इस व्यक्ति ने वेंट्स को पकड़ा हुआ है, यानी कि यहाँ पे दो वेंट्स है जो ऐसे ही लगे हुए हैं, ठीक है। से इस पे इस व्यक्ति का ध्यान नहीं है, राइट। बट ये दूसरा वेंट्स देखो इस पर्सन ने पकड़ा हुआ है, जिसमें से पत्तियां जो है थोड़ी सी ज्यादा उभरी हुई है, निकली हुई है, राइट। सो इस व्यक्ति को ऐसा लग रहा है कि उम्मीद अभी भी है, आज भी आप इनसे पीछा छुड़ा नहीं पाए, ये आज भी आपसे पीछा नहीं छुड़ा पाए, आज आप, आज भी आप इनसे दूर नहीं गए हो। डेफिनेटली ये व्यक्ति जो है आपके पास लौट सकते हैं, बट कैसे, ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से मैं इस पर्सन का सामना करूं। आपके पार्टनर मूव ऑन नहीं हुए हैं। यदि आपके मन में क्वेश्चन था कि ये व्यक्ति भूल के मुझे मूव ऑन हो गया है, सो नहीं, ये डायरेक्ट क्लियरली यहाँ पे नो आंसर आ रहा है, ठीक है। ऐसा लग रहा है ये मूव ऑन नहीं हुए हैं, आज भी आपका वेट कर रहे हैं, आज भी आपसे प्यार करते हैं, ठीक है। With five of cups definitely इनके मन में आज भी आपके लिए प्यार उतना ही है, रिस्पेक्ट उतनी ही है, केयर उतनी ही है, ठीक है। बट दिखाना ये छोड़ दिए। ऐसा लग रहा है बहुत सारी चीजों का एक्सपीरियंस इस पर्सन को हो गया है, love life कहें आप या फिर फैमिली लाइफ कहो या दुनियादारी की बातें कहो, ये पर्सन काफी एक्सपीरियंस पर्सन बन चुके हैं, ठीक है, अपनी लाइफ में। और सारी चीजों को एक्सपीरियंस करने के बाद ना ऐसा लग रहा है कि एकदम शांत हो गए। जितनी हलचल, जितनी, अ, चंचलता इनके अंदर पहले थी वो अब नहीं है, इनके लाइफ में मिसिंग है, ठीक है। जितनी बातें ये पहले आपसे शेयर करते थे कहीं ना कहीं उतनी चीजें नहीं है। दी हर्मिट की एनर्जी है यहाँ पे। डेफिनेटली ये व्यक्ति काफी एक्सपीरियंस पर्सन बन चुके हैं। इनके लाइफ में जो है कोई भी एक ऐसा पर्सन नहीं है जो इनको सही रास्ता दिखाए, इनको सही जगह पे लेके जाए या इनको सही चीज करने के लिए गाइड करे, ठीक है।
कहीं ना कहीं ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा सोच विचार में डूबे हुए से नजर आ रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि काश ये उसी वक्त कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाते या ये आपको अप्रोच कर लेते, कुछ भी करते, बट ये आपको रोक के रखते, ठीक है। बिकॉज आपके जाने के बाद काफ़ी एक्सपीरियंस इनको आया है, बहुत एक्सपीरियंस गेन किया है इन्होंने, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें सीखी है, बहुत सारी लाइफ से इनकी चीज़ें छूटी है, बिकॉज यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी है। सो डेफिनेटली इनके लाइफ से कुछ रिश्ते, कोई लोग छूट चुके हैं पास्ट में, जिसके वजह से ये पर्सन जो है अब जो अपॉर्चुनिटी है ना उसके तरफ इनका ध्यान ही नहीं है, देख ही नहीं पा रहे, ठीक है। इतनी ज्यादा समझ आ गई है। देखो पहले समझ नहीं थी तो कुछ भी नहीं थी, अब समझ आ गई है तो एकदम से इनको दुनियादारी की बातें समझ में आ चुकी है, ठीक है, कि भाई कौन कैसा क्या है, किसके साथ क्या एनर्जी है, इनको डेफिनेटली सारी चीजें समझ में आ गई है। सो स्ट्रांगली यहाँ पे जो नंबर पिक हो रहे हैं वो नंबर है number five, number three, number two, number one, number nine, okay, number twenty seven and number five यहाँ पे निकल करके आ रहा है, ठीक है। पता नहीं क्यों ट्रिपल नाइन एकदम अचानक से मुझे यहाँ पे दिखा है, ठीक है। सो हो सकता है आप ऐसे नंबर्स बहुत ज़्यादा देख रहे हो, एंजल्स नंबर देख रहे हो, triple three, triple two, triple nine, इस तरीके के नंबर्स हो सकता है आप काफ़ी देख रहे हो, ठीक है, और अपना आंसर जानने की कोशिश कर रहे हो कि डिवाइन आपसे क्या कहना चाहती है, राइट। सो ये थी गाइस आपकी रीडिंग। रीडिंग यदि पसंद आई हो तो रीडिंग का लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ढेर सारा प्यार दे डिवाइन टैरो को। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगले रीडिंग में। Bye guys.